तो मैं बताना चाहता हूँ मैं बताना चाहता हूँ यह आम अदमिक पार्टी है हमां अंदोलन की कोक से पैदा हुए है तुमारे किसी बंदर घुणकी से डरने वाले नहीं है तुमारे किसी बंदर घुणकी को डरने वाले नहीं है तुम हमारी पार्टी को बर्बाद करना चाहते हो अर्विंद केजरिवाल कर तुमने जेल में भेज़ दिया मनेस्स सौदिया कर तुमने जेल में भेज़ दिया सतेन जेन कर तुमने जेल में भेज़ दिया उनका गुनाः क्या है उनका गुनाः ये है कि वो दिल्ली की दो करोण जनता को अच्छी सिक्षा देना चाहते है उनका गुना यह है कि वो दिल्ली के बुजर्गों को तीध यात्रा कराना चाहते है उनका गुना यह है कि वो मुफ्त में पानी देना चाहते है हमारी माताओं बेहनों को आर्थिक संकट में अपने पती का चेहरा ना देखना पड़े इसलिए एक हजार रूपए की आर्थिक सहायता देना चाहते हैं उनका गुनाई यह है कि हमारी माताओं बेहने जो मजदूर ही करती है उनके पास बसका किराया नहीं होता एकाटो वाले की बेटी जो कालच जाती है उसके पास बसका किराया नहीं होता उनका गुनाह ये है कि अर्बिंद केजरिवाल कहते है हमारी बेटियों को, हमारी माताओं को बसकी यात्रा के लिए एक रुपए नहीं देना पड़ेगा तो मिंदस्तान की सबसे बेतरी सरकार अर्बिंद केजरिवाल की सरकार को गिराना चाहते हो तोड़ना चाहते हो, हमारे बिदायकों को डराना चाहते हो आतिसी को गिरिफ्तार करोगे, सौरभ भरत दौज को गिरिफ्तार करोगे दुर्गेस पाथक को गिरिफ्तार करोगे रागो चद्दा को गिरिफ्तार करोगे हमारे विधायकों के घर पे छापे मारी करोगे इनकंटेक्स का छापा गुलाव सिंग पे कैलास गेलों से सारे चार घंटे पूस्ताच ताना साही मजा रखिये इस देश के अंदर ताना साही मजा रखिये मैं कहना चाहता हूँ छे महीने जेल में रहके आया हूँ नरेंदर मोदी जी कान खोल कर सुन लो आम आदमी पाटी आम आदमी पार्टी का एक एक कर करता आम आदमी पार्टी का एक एक नेता आम आदमी पार्टी का एक एक मंत्री और बिधाख अपने नेता अरविंद केजरिवाल के साथ खड़ा है अरविंद केजरिवाल के साथ खड़ा है दिल्ली के मुख्य मंत्री के साथ खड़ा है क्या कह रहे है भाजपाई भाजपाई कह रहे है केजरीवाल इस्तीफा क्यों नहीं देते केजरीवाल इस्तीफा क्यों नहीं देते ये केजरीवाल का इस्तीफा नहीं मांग रहे हैं याद रखना ये कह रहे हैं केजरीवाल दो करोण जनता का पानी क्यों नहीं बंद करते हैं केजरीवाल मुफ्त बिजली क्यों नहीं बंद करते हैं केजरीवाल मुहला क्लीनिक क्यों नहीं बंद करते हैं केजरिवाल बसकी यात्राक फ्री जो मिल रही है उसको क्यों नहीं बंद करते अरे एक छोटी सी सरकार दिल्ली की केजरिवाल की सरकार इतनी बेहतरीन सरकार है इतनी बेहतरीन सरकार है कि उसके जवाब में गुजरात के अंदर स्कूल दिखाने के लिए मोदी जी को टेंट का स्कूल दिखाना पड़ा याद है कि भूल गया आतिसी जी याद है ना याद है ना आप एजुकेशन मिनिस्टर आपने देखा होगा हमारे कारकरता उने का अच्छे स्कूल बनाएंगे अच्छे स्कूल बनाएंगे जहां पर मुख्यमंत्री थे नरंदर मोधी जी उन्होंने का केजरिवाल के टक्कर का स्कूल हमको दिखाना है तो उन्होंने कृतिम स्कूल तयार किया टेंट वाला स्कूल तयार किया हमने दिल्ली के अंदर टेंट वाले स्कूल की जगह एर कंडिशन कमरों का स्कूल तयार किया और नरंदर मोधी ने पचीस साल गुजरात में भाज इस्तिफादे दो भाई इस्तिफादे दो भाई